रक्त का पीएच मान है ठीक है। द्वितीय परमाणु परीक्षण का कोड क्या है? तो शक्ति नाम था, द्वितीय परमाणु परीक्षण का कोड था शक्ति। हेपेटाइटिस रोग किससे होता है? तो विषाणु से होता है। फूल गोभी किस प्रकार का पुष्प है? द्विलिंगी पुष्प है। कंप्यूटर में डाटा ग्रहण किया जाता है तो बाइनरी में। न्यूटन के गति के प्रथम नियम को क्या कहा जाता है? जड़त्व का नियम। चींटी के डंक में कौन सा अम्ल होता है? तो फार्मिक अम्ल होता है। भारत में कुल कितने परमाणु रिएक्टर हैं? तो 22 परमाणु रिएक्टर हैं। किस शासक ने सबसे पहले अपने राज्य या प्रजा के अधिकारों के बारे में शिला लिखवाए थे? तो अशोक ने। कंदरिया महादेव मंदिर कहां पर है? तो खजुराहो में है। विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन को कौन अपने साथ ले गया था? तो नादिर शाह जो ईरान का शासक था, सत्रह में अपने साथ ले गया था। इब्ने बतूता कहाँ का नागरिक था? तो ये मोरक्को का नागरिक था इब्ने बतूता। भगौरिया त्योहार किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? तो मध्य प्रदेश व महाराष्ट्र में भील जनजाति के द्वारा। किस गुफा में मध्य पाषाणकालीन चित्रकारी के साक्ष्य मिले हैं? तो भीमबेटका में मध्य पाषाणकालीन चित्रकारी के साक्ष्य मिले हैं। मोहनजोदाड़ो की खुदाई किसके समय शुरू हुई थी? तो राखल दास बनर्जी 1921-1922। माधुरी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो आंध्र प्रदेश का। बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? चोल वंश तमिलनाडु में है बृहदेश्वर मंदिर। हड़प्पा सभ्यता स्थल से मिले मन के किसके बने हुए हैं? तो ये स्टेराइट और कार्लिनियन पत्थर के बने हुए हैं। भगवान बुद्ध को कहाँ ज्ञान प्राप्त हुआ? बोध गया निरंजना नदी के किनारे। सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? केरल में। किताबुल हिंद पुस्तक किस भाषा में लिखी गई है? तो अरबी भाषा में और अल बरूनी ने लिखी है। सबसे प्राचीन भाषा कौन सी है? तो संस्कृत, जिसको देवभाषा भी कहा जाता है। लिंगराज मंदिर का निर्माण किसने कराया? तो ययाति केशरी ने। अशोक किस वंश के शासक थे? मौर्य साम्राज्य, मौर्य वंश के। आईने अकबरी पुस्तक के लेखक कौन है? तो अबुल फजल हैं। मुगलों द्वारा गैर मुस्लिम के ऊपर कौन सा कर लगाया गया था? तो जजिया कर। भारत में वैदिक काल का समय कब से कब तक था? तो 1500 से 600 बीसी पूर्व, मतलब बिफोर क्राइस्ट। धूमल या धूमल किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये आपका जम्मू व कश्मीर का लोक नृत्य है। कंप्यूटर में संचार के लिए प्रोटोकॉल कौन सा होगा? तो कंप्यूटर कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल होगा। राइबोसोम किसका संश्लेषण करता है? तो प्रोटीन का। आधुनिक आवर्त सारणी में कितने ऊर्ध्वाधर कॉलम हैं? तो 18 ऊर्ध्वाधर कॉलम हैं। तारों का टिमटिमाना किस प्रकाशीय घटना के कारण होता है? तो प्रकाश के वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण। पराबैंगनी किरणों से कौन सी गैस सुरक्षा करती है? तो ओजोन या O3। श्वसन के दौरान जो है ग्लूकोज के ऑक्सीकरण पश्चात क्या बनता है? तो एटीपी बनता है। दंत रोग चिकित्सक किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो अवतल दर्पण का प्रयोग करते हैं। जीएसएलवी का जो है फुल फॉर्म क्या है? तो जियोसिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। छुई मुई पौधा का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं मिमोसा पुडिका।
स्प्रेडशीट किससे संबंधित है? तो एमएस एक्सेल में होती है स्प्रेडशीट। भारत का संविधान कितने दिनों में निर्मित हुआ था? तो दो वर्ष, ग्यारह माह और अठारह दिन में। लोकसभा का प्रमुख कौन होता है? तो लोकसभा स्पीकर होता है। आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो सीडी देशमुख जी थे। समानता का अधिकार किस अनुच्छेद में है? तो समानता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह में है। भारत सरकार तथा सभी सरकारों के सभी तरह के लेखों का अंकेक्षण कौन करता है? तो भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षा, इसको कैग बोलते हैं। नीति आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? नरेंद्र मोदी। प्रथम लोकसभा चुनाव कब हुए थे? तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। ब्रिटिश भारत में गवर्नर जनरल के पद के स्थान पर वायसराय पद की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ सत्तावन की क्रांति के बाद जब भारत सीधे ब्रिटिश का गुलाम हो गया, पहले किसका था? ईस्ट इंडिया कंपनी का। उसके बाद से गवर्नर जनरल की जगह वायसराय का पद चालू हुआ। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो छह वर्षों का होता है। संसद में सरकारी बिल प्रस्तुत करते हैं कौन? तो मंत्री के द्वारा प्रस्तुत होता है। वायसराय की कार्यकारी परिषद में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा जी। भारत में संवैधानिक गणराज्य या गणतंत्र का अर्थ क्या होता है? तो मुख्य कार्यकारी और प्रतिनिधियों को लोकतांत्रिक रूप से लोगों द्वारा चुना जाता है। उच्च सदन किसे कहते हैं? तो राज्यसभा उच्च सदन है और लोकसभा निम्न सदन है। केंद्र और राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का विवरण किस अनुसूची में है? सातवीं अनुसूची में है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी तो उन्नीस सौ तिरानवे में। सर्वोच्च न्यायालय न्यायिक पुनरावलोकन पुनरीक्षण का अधिकार किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद तेरह में। लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक किस अनुच्छेद में उल्लिखित है? तो अनुच्छेद 108 में। भारत का संविधान कब अंगीकृत किया गया था? तो 26 नवंबर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। लागू कब हुआ था आप सभी को पता है, कमेंट करके बताओ। 200 क्वेश्चन हो गए। तो भारत का संविधान कब लागू हुआ था? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। हमारे देश का संविधान कब लागू हुआ था? जो भी आपको डेट याद हो कमेंट करके बताना है, ठीक है? डेट नहीं तो सन सही, जो भी याद हो। 1909 में ब्रिटिश सरकार ने कौन सा संरचनात्मक सुधार किए थे? तो मार्ले मिंटो सुधार हुए थे 1909 में। भारत संघीय क्षेत्र है, संघात्मक शासन व्यवस्था इसका मतलब क्या होता है? तो संघात्मक शासन व्यवस्था संविधान के द्वारा केंद्रीय सरकार और इकाइयों की सरकारों में शक्तियों का विभाजन व संविधान की सर्वोच्चता। अनुच्छेद छिहत्तर किससे संबंधित है? तो भारत के महान्यायवादी से। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? लो मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, आगे आंसर 1950, 26 जनवरी 1950। सीआरपीसी की किस धारा के तहत पांच या उससे ज्यादा आदमी एक साथ जमा नहीं हो सकते? तो धारा 144 बोलते हैं, धारा 144 लागू हो गई। धारा से 144 में आप ग्रुप बनाकर खड़े नहीं हो सकते, पांच या जो है उससे अधिक आदमी एक साथ जमा नहीं हो सकते। शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद तेईस चौबीस में।
ब्रिटेन के पीएम फ्रेडरिक नॉर्थ द्वारा भारत में कौन सा एक्ट प्रस्तुत किया गया था? तो इन्हें रेगुलेटिंग एक्ट प्रस्तुत किया था। वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 112 में। संविधान सभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो हरीश चंद्र मुखर्जी। संविधान निर्माण के समय अर्थात 1950 में कितने मौलिक अधिकार थे? तो सात मौलिक अधिकार थे उस समय। 2019 में किस भारतीय राज्य में पाँच मुख्यमंत्री नियुक्त, उप मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए थे? तो 2019 में आंध्र प्रदेश में पाँच उप मुख्यमंत्री नियुक्त किए गए थे। यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का सीट रिक्त हो तो राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन कौन करेगा? तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। एक लोक सेवक नहीं बन सकता तो एक लोक सेवक मतलब सरकारी आदमी सांसद नहीं बन सकता, उसको या फिर अपनी नौकरी छोड़नी पड़ेगी। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल कितना हो सकता है? तो छह महीने। संविधान का अनुच्छेद 143 किससे संबंधित है? तो एससी द्वारा राष्ट्रपति को सलाह, सुप्रीम कोर्ट द्वारा राष्ट्रपति को सलाह, एससी मतलब सुप्रीम कोर्ट। 124वां संविधान संशोधन विधेयक किससे संबंधित है? तो ईडब्ल्यूएस का जो आरक्षण है वो आपका 124वां संविधान संशोधन विधेयक था 2019। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 ये किस तारीख को पेश किया गया? जब धारा 370 वहाँ से हट गई और उसको लद्दाख और जम्मू कश्मीर को अलग अलग राज्य भी बना दिया गया, तो 5 अगस्त 2019। भारत में सबसे अधिक समय के लिए मुख्यमंत्री कौन रहे? तो पवन कुमार चामलिंग, जो कि सिक्किम के हैं। 2015 में किस संविधान संशोधन के तहत भारत व बांग्लादेश के बीच ज़मीन की अदला बदली हुई थी? तो सौवां संविधान संशोधन। हमने कुछ बांग्लादेश को ज़मीन दी थी अपनी और बांग्लादेश की कुछ ज़मीन हमारे पास आ गई, जिससे बाउंड्री अच्छे से जो है खींची गई, है ना, सीमा। उनहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे किससे संबंधित था? तो दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था। नवीन पटनायक कितनी बार उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने हैं? तो पाँच बार। संपत्ति का अधिकार किस संविधान संशोधन के तहत हटाया गया है? तो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा। कोंकणी किस राज्य में बोले जाने वाली भाषा है? तो गोवा में बोले जाने वाली भाषा है। पानीपत का दूसरा युद्ध कब हुआ, किनके मध्य हुआ? तो पांच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन अकबर एवं हेमू के बीच। पट्टचित्र चित्रकला शैली किस राज्य की है? तो उड़ीसा की है। राज तरंगिणी के लेखक कौन है? तो कल्हण है। खालसा पंथ की स्थापना किसने की? तो गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की। गोल गुंबद कहां पर स्थित है? तो बीजापुर कर्नाटक में। सांची के स्तूप को कब यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया? तो आपका ये 1989 में। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह कहां पर है? तो अजमेर राजस्थान में। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो श्रीगुप्त था। चौसा का युद्ध किनके मध्य लड़ा गया और कब लड़ा गया? हुमायूं और शेरशाह के बीच में लड़ा गया। गीत गोविंद के रचयिता कौन है? तो जयदेव हैं। जातक कथाओं का संबंध है तो महात्मा बुद्ध के पुनर्जन्म से। इब्ने बतूता किस देश का नागरिक था? तो ये मोरक्को का नागरिक था इब्ने बतूता।
हुमायूं नामा के लेखक कौन है? तो गुलबदन बेगम। दासवंश की स्थापना किसने की? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। भगवान महावीर के बचपन का नाम क्या था? तो वर्धमान था। बौद्ध धर्म की प्राचीन पुस्तक का नाम बताइए तो त्रिपिटक। ताजमहल का निर्माण कब शुरू किया गया? तो 1632 में ताजमहल का निर्माण शुरू किया गया, तिरपन में कंप्लीट हुआ। सांची का स्तूप किसने बनवाया? तो सम्राट अशोक ने बनवाया। जामा मस्जिद का निर्माण पूरा कब हुआ? तो सोलह ईस्वी में जामा मस्जिद का निर्माण पूरा हुआ। बुलंद दरवाज़ा को अकबर ने किस विजय के बाद बनाया था? तो गुजरात विजय के बाद। तंजावुर में बृहदेश्वर हिंदू मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राज राज चोल ने। संगाई त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये तमिलनाडु में मनाया जाता है। माफ़ कीजिएगा। संगाई त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपका मणिपुर में मनाया जाता है। मणिपुर। पोंगल त्योहार उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो तमिलनाडु में। चौथी बौद्ध संगति किस राजा के कार्यकाल में हुई थी? तो कनिष्क कुषाण वंश के थे कनिष्क और। चंद्रगुप्त द्वितीय <coughs> या विक्रमादित्य के नवरत्न प्रसिद्ध संस्कृत विद्वान कौन थे? तो कालिदास जी। अशोक के प्राचीन शिलालेख किस भाषा में थे? तो प्राकृत भाषा में थे। जॉनबिल मेला किस राज्य में मनाया जाता है? तो असम में। विरूपाक्ष मंदिर किस भगवान को समर्पित है? तो भगवान शंकर जी को। सर्वप्रथम ब्राह्मी व खरोष्टी लिपियों को पढ़ने में सफलता प्राप्त की तो जेम्स प्रिंसेप ने। सिनेगॉग किससे संबंधित है? तो यह चर्च जैसे ईसाई से संबंधित है, सिनेगॉग यहूदी मंदिर है। कौन सा स्मारक मंदिर तमिलनाडु में है? तो बृहदेश्वर मंदिर। स्वर्ण मंदिर <clears throat> जिसको हरमंदिर साहिब भी कहा जाता है, किस सिख गुरु ने बनवाया? तो सिखों के पाँच गुरु अर्जुन देव ने। कामाख्या मंदिर कहाँ पर है? तो ये गुवाहाटी असम में है। तानसेन किस गायक से गायन से संबंधित थे? ध्रुपद गायन से। वारली चित्रकला किस राज्य में प्रचलित है? तो महाराष्ट्र राज्य में। सफदर जंग का मकबरा कहाँ पर है? दिल्ली में। बिहार और नेपाल में, नेपाल के कुछ क्षेत्रों की प्रमुख चित्रकला कौन सी है? तो मधुबनी चित्रकला। शाहजहां की बेटी का नाम क्या था? तो जहां आरा, गौहर आरा, रोशन आरा शाहजहां की बेटी थी। गुरु नानक साहब का जन्म कब हुआ था? तो चौदह तलवंडी में। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो सत्रह में। अजंता की गुफाएँ कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में। सूर्य मंदिर कहाँ पर है? तो कोणार्क उड़ीसा में। मनोरा किला कहाँ पर है? तो तंजावुर में। ग्रैंड ट्रंक जीटी रोड किसने बनवाई? तो शेर शाह सूरी ने। बुलंद दरवाज़ा किसने बनवाया? अकबर के द्वारा बनवाया गया। हुमायूं नामा किसने लिखी? गुलबदन बेगम ने। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को। बुलंद दरवाज़ा का दूसरा नाम क्या है? तो डोर ऑफ़ विक्ट्री या विजय का द्वार। उत्तराखंड का एक नृत्य जिसमें तलवार के साथ नृत्य किया जाता है तो छोलिया नृत्य। हड़प्पा की खुदाई के समय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक कौन थे? तो सर जॉन मार्शल थे। रेड डाटा बुक क्या है? तो जानवरों, पौधों आदि दुर्लभ और लुप्तप्राय जो प्रजाति हैं उनके बारे में ब्यौरा देता है। लोहे पर जंग लगना किसका एक सामान्य उदाहरण है? तो एक रासायनिक परिवर्तन है। मानव शरीर में त्वचा की सबसे ऊपरी खुली परत क्या कहलाती है? तो एपिडर्मिस कहलाती है। मानव रक्त के पीएच का पीएच मान कितना है? तो 7.4। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप कंप्यूटर की किस पीढ़ी से या जनरेशन से संबंधित है? तो तीसरी पीढ़ी में आईसी चिप का यूज़ हुआ है।
1989 में वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार किसने किया था? तो टिम बर्नसन टिम बर्नर्स ली ने। यूएनएफसीसीसी किसका संक्षिप्त रूप है? तो United Nations Framework Convention on Climate Change. Telex किसका संक्षिप्त रूप है? तो टेलेक्स का मतलब होता है टेलीप्रिंटर एक्सचेंज। हेनरी बेकुरल किसकी खोज की थी इन्होंने? तो रेडियोधर्मिता की। प्लाज्मा जो कि रक्त का एक घटक है, तो यह क्या है? तो प्लाज्मा द्रव है। राइनोस्कोप किसकी जांच के लिए यूज होता है? तो नाक के लिए। लिनक्स किसका एक उदाहरण है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम का। कौन सा एसिड सिरके का प्राथमिक घटक है? तो एसिटिक एसिड। भारतीय वन्य जीव संस्थान स्थित है तो ये देहरादून में स्थित है। हेनरी बेक्यूरल ने किसकी खोज की? तो ये रेडियोधर्मिता की इन्होंने खोज की। राइनोस्कोप किसकी जांच के लिए उपकरण है? तो नाक की जांच के लिए। लिनक्स किसका एक उदाहरण है? तो ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम है लिनक्स। कौन सा एसिड सिरके का प्राथमिक घटक होता है? तो एसिटिक एसिड। भारतीय वन्यजीव संस्थान कहां पर है? देहरादून में है ये। भारत में कपास की फसल मुख्य रूप से किसमें उगाई जाती है? तो काली मिट्टी में उगाई जाती है। टिंडल प्रभाव किससे संबंधित है? प्रकाश के प्रकीर्णन से संबंधित है। किसी विद्युत सर्किट के दो बिंदुओं के मध्य एक इकाई आवेश का स्थानांतरण क्या कहलाता है? तो उसको विभवांतर कहा जाता है, मतलब वोल्टेज। सिलिकॉन आमतौर पर प्रयुक्त होने वाला क्या है? तो एक अर्धचालक है सिलिकॉन। कंप्यूटर में वर्कबुक आमतौर पर किससे संबंधित है? तो एमएस एक्सेल से। ओजोन के अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो तीन परमाणु होते हैं। साहा परमाणु भौतिकी संस्थान कहां पर है? पश्चिम बंगाल में है। हाथी, भालू, गेंडे किसके उदाहरण है? तो ये स्तनपायियों के उदाहरण है। एक टेराबाइट में कितने गीगाबाइट होते हैं? तो 1024। कंप्यूटर के क्षेत्र में बिट से क्या तात्पर्य होता है? तो बिट होता है बाइनरी डिजिट। ऑप्टिकल फाइबर किसके सिद्धांत पर कार्य करती है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर। कौन सा देश पहला कार्बन नेगेटिव देश बना? तो भूटान। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो जे जे थॉम्सन ने। परमा वायुमंडल की कौन सी परत रेडियो?